अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का स्टार आईक्यू परिवार में। लेके हाजिर हूं मैं आप सभी की फेवरेट क्लास यानी कि NCERT Class 6 की हम लोग बीते दिनों से पढ़ रहे हैं। साइंस सब्जेक्ट हमारा चल रहा है और अब तक हम लोगों ने चार चैप्टर पढ़ दिए हैं। आज हमारा है पांचवा चैप्टर जिसका नाम है Separation of Substances, यानी कि अलग-अलग पदार्थों का पृथक्करण कैसे करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग चाय छानते हैं तो वो छलनी एक प्रोसेस हुई, या हमारी गेहूं है, गेहूं के अंदर कई बार जो मिला होता है या कुछ बेल वगैरह मिली होती है या कुछ एग्जाम्पल से रेत मिट्टी कण मिली होती है, तो उन दोनों को आपस में कैसे अलग किया जा सकता है। और भाप होती है, भाप को पानी में कैसे बदला जाए, समुद्र से नमक कैसे प्राप्त करते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम लोग सीखने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। आइए शुरू करते हैं हम लोग इस चैप्टर को। उससे पहले हाँ, मैं मानता हूँ आप सभी बच्चों की मुझसे एक छोटी सी शिकायत होगी कि सर आजकल क्लास जो है वो बेवक्त आ रही है और पता ही नहीं लगता हमें तो कि कब क्लास आ रही है। बिल्कुल ये मैं मानता हूँ, ये मेरी गलती है, माफ़ करिएगा मुझे। पर इसके पीछे थोड़े से कारण ये है कि मैं आ, कुछ आप लोगों के लिए ही नोट्स बनाने में बिजी हूँ, ठीक है। इन फ्यूचर आप लोगों के लिए वो हेल्प करें इन, ऐसा मुझे लगता है। तो आप लोग मुझे थोड़ा सा बता दीजिएगा कल से मैं क्लास किस टाइम डालूँ जो आपको ज़्यादा सूटेबल हो। फॉर एग्जांपल आपको मैं हूँ ऑप्शंस में कि सुबह ग्यारह बजे ज़्यादा ठीक रहेगी आप लोगों के लिए, या दोपहर में दो बजे या तीन बजे के आसपास, या शाम को सात बजे या आठ बजे के आसपास। तो मुझे आप थोड़ा बता दीजिएगा कि सुबह ग्यारह बजे वाला टाइम सही है या दोपहर वाला एक दो तीन बजे के आसपास वाला, या रात को आठ नौ बजे वाला, सात आठ बजे वाला। बता दीजिएगा। आप लोगों के कमेंट के आधार पे मैं अगली क्लास जो है वो रिकॉर्ड कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक क्या क्या है, क्या टॉपिक पढ़ने हैं आज के। पहला हमारा टॉपिक है Methods of Separation, यानी कि ये पृथक्करण के क्या क्या तरीके हैं, अलग अलग तरीके कौन कौन से हैं वो जानेंगे। Hand Picking, Hand Picking का मतलब चुगना होता है। जैसे हम लोग कई बार चावल बनाते हैं तो उसके अंदर से कंकड़ पत्थर चुग लिया करते हैं। Threshing, थ्रेसर तो आप सभी जानते होंगे, ठीक है। Winnowing, ठीक, कई बार हम लोग जो है छानते हैं। फॉर एग्जांपल गेहूं वगैरह छानने आपने देखा होगा, आपको मैं बताऊंगा आगे डिटेल से इसके बारे में भी। Sieving के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। ये छानना, चाय वगैरह छानना, ये वाला है वो आपका। सेडिमेंटेशन होता है, रेत का बैठ जाना, उसको पढ़ेंगे। डिकैंटिनेशन पढ़ेंगे, फिल्ट्रेशन पढ़ेंगे, इवेपोराइजेशन पढ़ना है, use of more than one method of separation, एक मेथड जरूरी नहीं है कि एक से अलग तरीके भी हो सकते हैं। कंडेंसेशन क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। Can water dissolve any amount of a substance, क्या पानी हर एक अमाउंट में ही जो है किसी भी पदार्थ को अपने अंदर घोल लेता है। भाई कहने का मतलब है कि आपने एक लीटर पानी लिया, उसके अंदर एक किलो चीनी घुल जाएगी, एक किलो नमक घुल जाएगा, दोनों बराबर घुलेंगे या अलग अलग घुल सकते हैं। ये सारी चीजें हम लोग सीखेंगे इस चैप्टर के अंदर। चलिए सबसे पहली बात हमारे पास में क्या है, हमारे दैनिक जीवन का उदाहरण लेके चलते हैं हम लोग। Separation from a mixture of material की बात अगर हम लोग करते हैं तो देखिए हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जिनको हम लोग हर रोज़ अलग करने के लिए ज़रूरत पड़ती रहती है। जैसे फॉर एग्जांपल बात करता हूँ कि आप लोग अगर चाय पीते होंगे, मैं तो खैर चाय नहीं पीता, तो अब चाय पीते होंगे आपको पता होगा आप छलनी से चाय को छानते हैं, तो ये भी एक Separation का ही एक मेथड हुआ। लिक्विड अलग कर लेते हैं, चाय पत्ती अलग कर लेते हैं हम लोग। के अलावा हम लोग जो है आ, हमारा जो दही हुआ, मक्खन हुआ, मक्खन निकाल लेते हैं, दही के अंदर से अलग से मक्खन निकल जाता है। हम लोग हमारा गेहूं है उसको साफ़ किया करते हैं, ठीक है। अनाज जो है यूँ कहिएगा हम लोग थ्रेसर से अभी हाल ही में गेहूं के दिन गए थे तो थ्रेसर से हम लोगों ने गेहूं के पौधे से जो उसकी भूसी थी, तुड़ी थी, वो अलग कर ली, उसके अंदर से दाने थे वो अलग कर लिए। मतलब ये हमारी ज़िंदगी की आम लाइफ के डेली के मेथड है। इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा दादी नानी इस तरीके से दही को मथ के इसके अंदर से मक्खन अलग कर लेती थी, छाछ अलग हो जाती थी। तो ये Separation के मेथड तो हम लोग आए दिन पढ़ते ही आए हैं। अब अगर मैं आपको कहूँ कि आप सिंपली आपके पास में एक बाल्टी हो और बाल्टी के अंदर कुछ आम पड़े हो, कुछ अमरूद पड़े हो, तो और मैं कहूँ इनको अलग कर दो, तो क्या कहीं मुश्किल है आपके लिए? बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आप क्या करोगे, सिंपली अमरूद अलग उठा के कर दोगे, आम अलग उठा के कर दोगे। क्यों? क्योंकि मुश्किल क्यों नहीं है? क्योंकि दोनों बहुत बड़े बड़े हैं, आम अलग दिख रहा है आपको, अमरूद अलग दिख रहा है, दोनों को सेपरेट करना कोई खास मुश्किल है नहीं। आपको मैं एक कॉपी पकड़ाऊँ, एक पेन पकड़ाऊँ और मतलब यूँ कह दूँ कि दस बुक पकड़ा दूँ, दस स्केल पकड़ा दूँ, दस रबर और शॉर्पनर, ऐसे अलग अलग चीज़ें दे दी। अब मैं कहता हूँ शॉर्पनर अलग करो, पेंसिल अलग करो, बुक अलग करो, कॉपी अलग करो, कौन सा मुश्किल है आपके लिए? बहुत आसानी से कर दोगे आप लोग। लेकिन मैं आपको अब यही कहूं कि आप क्या करिएगा, आपको एक मैं गिलास दे दिया आपको मैंने, ठीक है, उस गिलास के अंदर मैंने आपको एक मुट्ठी नमक डाल दिया। अब मैं कहता हूं कि उस गिलास के अंदर नमक डाल दिया, साथ में पानी भी डाल दिया, पानी और नमक को अलग करके दिखाओ आप लोग, तो ये तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। पानी में रेत डाल देता हूं, चलो अब मैं कहता हूं रेत और पानी को अलग करके दिखाओ, नहीं है पॉसिबल, ठीक है। या यूं कहिएगा आपकी गेहूं है, गेहूं के अंदर एक मुट्ठी मैंने बालू रेत डाल दी, अब मैं कहूँगा इसको चुग के अलग करके बताओ, या बहुत आसानी से कर दो। देखो मैं ये नहीं कहता अलग होगी नहीं, पानी से रेत भी अलग हो जाएगी, पानी से नमक भी अलग हो जाएगा, गेहूं से रेत भी अलग हो जाएगी, लेकिन जितनी आसानी से आपने आम, अमरूद, कॉपी, पेंसिल हटाए थे उतनी आसानी से तो आप नहीं हटा पाएंगे। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको बहुत सारे तरीके अपनाने पड़ेंगे, मेथड अपनाने पड़ेंगे, Separation के अलग अलग तरीके अपनाने पड़ेंगे। Separation करते टाइम पे हमें एक बात का बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान रखना होता है कि जो भी हार्मफुल चीज़ें होती है, यानी कि जो हानिकारक है, जो हमारे लिए ज़रूरी है ही नहीं। फॉर एग्जांपल अब गेहूं के अंदर रेत है, वो हमारे लिए हानिकारक है, पेट में रेत जाएगी तो कौन सी अच्छी है, नॉन यूजफुल। अब जैसे एग्जाम्पल से गेहूं है, गेहूं के अंदर अगर मिला हुआ जो भी है या कुछ कई प्रकार के कुछ घास वगैरह भी, घास के बीज हो जाते हैं, वो घास का बीज हमारे लिए कोई ज़रूरी नहीं है। हमें तो क्या चाहिए, हमें तो काम की चीज़ चाहिए, गेहूँ ही चाहिए। तो हार्मफुल है, रेत वगैरह है तो उसको अलग कर दिया हमने, और नॉन यूजफुल कोई घास वगैरह का बीज है या जो वगैरह है उसको भी अलग कर दिया हमने। तो यही Separation को मतलब उद्देश्य होता है कि दो चीज़ों का मेन फोकस रखा जाता है कि हार्मफुल चीज़ों को अलग किया जाए और नॉन यूजफुल चीज़ों को भी, गैर उपयोगी पदार्थों को अलग किया जाए।
Sometime we separate even useful components if we need to use them separately. देखिए कई बार क्या होता है, मैं आपको इसका मतलब बताता हूँ। चावल है ना, चावल, चावल को उबालते टाइम पे गर्ल्स को खैर अच्छे से पता होगा इसके बारे में, जब हम चावल को उबालते हैं तो उसका जो पानी होता है ना, ज़्यादा पानी लेके उस पानी से लड़कियां बाल धोती है, उबलते पानी से मत धो लेना, ठीक है, ठंडा करके उस पानी से गर्ल्स बाल धोती है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि उसमें बहुत सारे विटामिन्स और बहुत सारे न्यूट्रिशंस और काफ़ी उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और बाल उससे जो है खिले खिले हो जाते हैं, कंडीशनर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, रुखी दूर हो जाता है, बाल झड़ने ख़त्म हो जाते हैं, ग्रोथ भी अच्छी होती है। अब देखिएगा वो एक जो चीज़ Separation की है वो भी इंपॉर्टेंट था, ऐसा नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन उसका हमने अलग जगह यूज़ कर लिया, बाकी चावल बच गए उनको हमने खा लिया, वो एक अलग जगह यूज़ हो गया। तो कई बार हम लोग इस तरीके का भी Separation करते हैं, चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है लेकिन फिर भी उसका एक अलग जगह पे यूज़ किया जाता है Separation करने के बाद में। तो अलग ये सब्सटेंस जो है उनकी एक अलग सामग्री बन जाती है, डिफरेंट साइज मटेरियल्स होते हैं। अब देखिएगा these may be in the three state of matter. अब पदार्थ के वैसे तो देखिएगा पांच स्टेट हैं प्रेजेंट में, लेकिन मेनली हमारी एनसीईआरटी ने फिलहाल के लिए छठी क्लास के अकॉर्डिंग बात करूं मैं तो सॉलिड, लिक्विड और गैस तीन टाइप की जो है स्टेट दे रखी है हमारे पास में। अब मेथड ऑफ Separation की बात की जा रही है तो बहुत ही आसान सा तरीका है Hand Picking, तो वो तो बहुत कोई दिक्कत ही नहीं है। जैसे मैं एग्जांपल से कहूँ आपको कि हम दाल बनाते हैं तो दाल बनाते टाइम आप सभी ने देखा होगा, गर्ल्स को तो अच्छे से पता होगा कि आप दाल से कोई उस कंकड़ पत्थर चुग के ही जो है दाल बनाती होंगी। अच्छा, कभी भी आपको मैं कहूँ कि हलवा बना रहे हैं तो आपके घर में आया और मैंने अगर हलवा बनाना शुरू किया, फिर मैं कहता हूँ बेटा जाओ आप ना एक कटोरी चीनी लेके आओ, तो आप मेरे को तो ऐसा तो है नहीं कि सीधा ही चीनी भर के दे देंगे। तो पहले क्या करेंगे, पहले आप उसको प्लेट में रखेंगे और पहले आप उसको देखेंगे अच्छे से, क्या करेंगे उसके अंदर अगर छोटा सा कोई कंकड़ पत्थर है उसको हटाएंगे, फिर कहेंगे लो सर जी अब आप की चीनी तैयार है, आप हलवा बना सकते हैं। चावल बनाने का कहूँ तो चावल में क्या करेंगे, पहले कंकड़ पत्थर छांटेंगे, मूंग की दाल बनाते हैं हम लोग या कोई भी दाल बनाते हैं तो इसी तरीके से करते हैं ना हम लोग। तो ये बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है। देखिएगा इस तरीके से हम लोग बैठ के चुगते रहते हैं, ठीक है। गेहूं को खैर हम लोग ऐसे नहीं चुग पाते क्योंकि वो ज़्यादा होती है, पर तो हम लोग जैसे चावल वगैरह बना रहे हैं, दाल बना रहे हैं, तो चलो हम दो एक दो कटोरी बनाते हैं तो उनको इस तरीके से चुग के अलग करना आसान ही होता है। The quantity of impurities, uh, the quantity of such impurities is usually not very large. ये बहुत ज़्यादा नहीं होती है। अब ऐसा तो है नहीं कि हम लोग एक किलो चावल या एक कटोरी चावल बना रहे हैं उसके अंदर पाँच मुट्ठी कंकड़ पत्थर निकल जाएं, कोई पाँच दस कंकड़ पत्थर निकलेंगे। इनको हम लोग Hand Picking से बहुत ही कन्वीनियंट मेथड होता है हमारा, आसान सा ही मेथड होता है, ये सुविधाजनक तरीकों से ही कर लेते हैं काम। अगला हमारा कंसेप्ट है इसमें Threshing का। अब देखो इसको बताने की खास ज़रूरत है नहीं, Threshing का मतलब क्या होता है? Threshing का मतलब थ्रेसर ही है। थ्रेसर गेहूं लेके आए हम लोग, आप लोगों ने देखी है अच्छे तरीके से, और गेहूं को उस मशीन के अंदर डाला, उसके अंदर बहुत सारे बड़े बड़े ब्लेड्स होते हैं, और वो क्या करेगा, गेहूं का भूसी जो होती है उसको अलग कर देगा, और जो दाने होते हैं गेहूं के वो अलग कर देगा। यही तो Threshing होती है। कोई पेड़ों से आम या अमरूद तोड़ सकता है, लेकिन अनाज के बीज या आम अमरूद बहुत छोटे होते हैं। जिसमें आपको फॉर एग्जाम्पल कहूँ कि अमरूद का पेड़ लगा हुआ है और जा बेटा बाहर से दो अमरूद तोड़ ला, नींबू का पेड़ है दो नींबू तोड़ लाओ, चीकू का पेड़ दो चीकू तोड़ लाओ। लेकिन मैं आपको कहूँ कि गेहूं लगी हुई है, जा एक मुट्ठी गेहूं तोड़ के लेके आ, आप कहेंगे सर आप क्या पागल बात कर रहे हैं, तो गेहूं तो तोड़ नहीं सकते ना, चावल लगे हैं बता चावल तोड़ के ला बेटा, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो इनके लिए क्या चाहिए, इनके लिए हमें चाहिए Threshing मशीन की जरूरत होती है। इनको हम लोग बहुत सारे अलग तरीकों से यूज़ करते हैं, मशीनों से भी यूज़ करते हैं। कई बार आ, पहले पुराने ज़मानों में क्या होता था, जैसे चने वगैरह काट के और एक जगह पे छोड़ देते थे, फिर उसके अंदर जो है गाय बैल वगैरह को छोड़ देते थे, बैल वगैरह जैसे उस पर घूमते थे तो वो आ, अलग हो जाते थे, चना जो चना अलग हो जाता था उसके ऊपर भूसी अलग हो जाती थी, फिर उनको छानते थे और अलग चना कर लेते थे। लेकिन अभी आज के टाइम में तो आप सभी को पता है इसके लिए अलग से मशीनें वगैरह आ गई है। चावल का ये प्रोसेस तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा होगा। चावल के डंठल बनाते हैं, ऐसे ड्रम से रखते हैं, उस पर पीटते हैं, दाने झड़ जाते हैं, फिर इनको इकट्ठा कर लेते हैं, ये भूसी अलग छोड़ देते हैं। आजकल खैर फिर भी मशीनें आ गई, कंबाइन आ गई, लेकिन फिर भी आ, कुछ ऐसी वेराइटीज़ है चावल की जिनको इसी तरीके से जो है निकाला जाता है पीट पीट के। अगला हमारा कंसेप्ट है Winnowing का। अब देखो Winnowing का मतलब क्या होता है। देखो Winnowing आपको मैं एक फोटो से बहुत अच्छे से समझा सकता हूँ, ये फोटो देख के शायद आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। जब भी आप लोग घर पे आ, हमारी जो कनक पीसते हैं, जिनके घर में चक्की है आपको पता ही होगा सभी को, गर्ल्स तो खैर इस काम से बिल्कुल वाकिफ़ होंगी, ठीक है, आ, क्योंकि बॉयज़ का तो खैर कम ही वास्ता पड़ता है, पड़ता है तो भी नहीं करते हम लोग, पर गर्ल्स को तो करना ही पड़ता है, बेचारी वही काम करती है घर का सारा। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा जब हवा चल रही होती है, ठीक है, आ, हमारी बिश्नोई भाषा में क्या बोलते हैं बता देता हूँ, कणक उपड़ना बोलते हैं इसे, ठीक है, हमारी बिश्नोई भाषा में बोलते हैं, आपके क्या बोलते हैं बता दीजिएगा कमेंट में लिख के मुझे। भी जब आंधी चल रही होती है, हवा चल रही होती है, तो ऐसे एक छलनी ली जाती है और उसको एक अपनी हाइट से ऊपर से ऐसे छोड़ते हैं धीरे धीरे, तो उसके छोटे छोटे रेत फूस कण जो होते हैं वो उड़ते रहते हैं और भारी गेहूं जो है वो यहाँ जमती रहती है, और फिर जो ये ढेर होता है इसी का जो हम लोग यूज़ कर लेते हैं, यही होता है Winnowing हमारा, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग इसको, और बाकी जो बचा हुआ ढेर होता है वो कचरा वगैरह निकलता है, उसको पशुओं के चारे के लिए भी यूज़ कर लिया जाता है। अच्छा जी, Sieving, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है छलनी, आटा। आप इसे इस फोटो को देख के समझ आएंगे। Sieving का मतलब होता है हम जो आटा छानते हैं ना, ठीक है, जो पीछे बच जाता है, हमारी भाषा में इसे छानस बोलते हैं, ठीक है।
आपकी क्या बोलते हैं, खैर जो भी आप इस फोटो से समझ जाएंगे, ठीक है। या हम लोग यूं कहिएगा, इसके अलावा हम लोग ये छानते हैं, चाय छानते हैं, या कई बार हम लोग ये जो आपके घर वगैरह बनाते टाइम में आपने इस तरीके से देखा होगा कि वो रेती छानते हैं, बजरी छानते हैं, तो इस टाइप से भी वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये छानने का प्रोसेस हुआ, इसको हम लोग बोलते हैं Sieving. इस तरीके से भी अलग किया जा सकता है सब्सटेंस को। अगला कंसेप्ट है सेडिमेंटेशन का और डीकमेंटेशन का और फिल्ट्रेशन का। देखो तीनों में एक जैसी समानताएं हैं। क्या समानताएं बताता हूं। एक आपने लिया पानी का गिलास लिया आपने, उस पानी के गिलास में आपने एक मुट्ठी रेत डाल दी। अब क्या हुआ, थोड़ी देर बाद उसको छोड़ दीजिएगा। या कई बार आप लाइव एग्जांपल लेता हूं, कई ऐसे ट्यूबवेल नलकूप होते हैं जिनके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी आता ही रहता है, आप उनको डायरेक्ट पीते नहीं है, आपने जग भर के पानी रख दिया, थोड़ी देर के बाद में पानी पियेंगे आप, तो क्या होगा, देखेंगे उस पानी को तो थोड़ी रेत जो है नीचे जम जाएगी उसमें। जो पानी के अंदर रेत जम गई है ना, उसी को ही हम लोग सेडिमेंटेशन का नाम देते हैं, अवसादन कहते हैं। अब क्या है, पानी को निथार लिया, ऊपर ऊपर से पानी धीरे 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 दूसरे बर्तन में डाल दिया, इसी को ही हम लोग गिरावट कहते हैं, यानी कि डीकंटिन डीकंटिनेशन का नाम देते हैं। अब क्या है कि क्या वो पानी निथारा था वो क्या हंड्रेड परसेंट साफ थोड़ा ना है, उसके अंदर भी थोड़े थोड़े हो सकता है रेत के कण हो, उसी को फिर दोबारा जो है मशीनों द्वारा या पतले कपड़े से छानना या छलनी से छानना, उसी प्रोसेस का नाम फिल्ट्रेशन होता है आपका, ठीक है। तो आप ये तीनों को इस तरीके से जो है याद कर सकते हैं। ये आपका बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल रहेगा, ठीक है। और चावल वगैरह भी और तरीके भी बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे आपको मैंने ये बताया, एक, एक पानी का गिलास लिया, उसमें रेत डाली, उसके बाद में ऐसे निथार के अलग कर लिया, फिर जो पानी बच गया उसको भी हम लोग फिल्ट्रेशन के माध्यम से जो है साफ कर सकते हैं। जनरली इसका अच्छा एग्जाम्पल है, पानी के अंदर अगर ऑयल वगैरह मिला हुआ हो तो इस प्रोसेस से अलग किया जा सकता है, ठीक है। टॉप लेयर अलग हो जाएगी, बॉटम लेयर जो है उसकी अलग हो जाएगी, ठीक है। और हम लोग चाय वगैरह पीते हैं तो इसका भी फिल्ट्रेशन का ही फिर वहाँ छलनी वगैरह से छान के उस प्रोसेस फिल्ट्रेशन प्रोसेस से हम लोग जो है यूज़ कर सकते हैं। मडी वाटर जो होता है, कीचड़ वगैरह है, उसको भी हम लोग इससे यूज़ किया जा सकता है। किस तरीके से, कपड़े वगैरह से। इसका एक एग्जाम्पल आपको मैं देता हूं, क्या आ, ये रहा फिल्ट्रेशन कैसे करते हैं हम लोग। एक हम लोग बहुत ही पतला सा कागज़ लिया या कपड़ा लिया, उसको इस तरीके से फोल्ड किया और ऐसे कीप बना दी, उसके अंदर जैसे हम लोग डालेंगे रेत वगैरह वाला पानी जो है मिक्स वाला पानी था, तो फिर रेत तो इस कपड़े के अंदर रह जाएगी और साफ पानी जो है इस फिल्टर होके यहाँ पे आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ आई होगी। फिल्ट्रेशन का एक अच्छा एग्जाम्पल है पनीर का। लॉकडाउन में आप लोगों ने यकीनन रसगुल्ले तो बनाए होंगे, पक्की बात है। किस किस ने बनाए बताना भाई। और पनीर तो हम लोग आए दिन घर में अक्सर बना लेते हैं। क्या प्रोसेस है पनीर बनाने का? दूध लेते हैं हम लोग, मान लेते हैं दो किलो दूध ले लिया। अब दो किलो दूध में क्या करते हैं, अच्छे से उबाल आने के बाद में उसमें एक नींबू निचोड़ देते हैं, फिर थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं उसे, फिर वो हल्का हल्का इस तरीके से फट जाता है। फिर हम क्या करते हैं, उसको एक कपड़े के अंदर एक पतीला रखते हैं, नीचे कपड़ा ऊपर रखते हैं, उसके अंदर छानते हैं, फिर इस तरीके से कपड़े इसको निचोड़ते हैं, फिर लास्ट में जो बच गया ये वाला उसको अच्छे से मैश कर लेते हैं हाथ से, फिर उसको ऐसे जमा के पनीर बन जाता है। लो जी पनीर तैयार। या इसी को फिर हम लोग चाशनी वगैरह में उबाल लेते हैं तो हमारा रसगुल्ला बन गया। उससे इसी से आप रसमलाई वगैरह भी बना लेते हैं। ये भी एक फिल्ट्रेशन का ही प्रोसेस है हमारे पास में।
ई वेपोराइजेशन बताने की जरूरत ही नहीं है। ई वेपोराइजेशन का मतलब क्या होता है? ई वेपोराइजेशन का सिंपल सा मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, ये वाला बेस्ट एग्जांपल जिससे आप सारी चीज़ें समझ जाएंगे। आ, इससे समुद्र के पानी से जो है वो नमक अलग किया जाता है। जैसे समुद्र का पानी आप सभी को पता है कि नमकीन होता है। अब उसको क्या करेंगे, एक अलग अलग ऐसे गड्ढे से बना के छोड़ देते हैं, उसमें पानी भर देते हैं क्यारियों में। जैसे सूरज का प्रकाश आएगा तो पानी क्या है वो तो उड़ जाएगा, वेपोराइजेशन वाष्पीकरण हो जाएगा, पीछे जो बच जाएगा वो नमक होगा हमारा। तो अलग हो गया ना दो सब्सटेंस हमारे। तो ये एक अच्छा तरीका है obtaining salt from a sea water. ये ई वेपोराइजेशन का एक बढ़िया सा तरीका है हमारे पास में। अच्छा, use of more than one method of separation, जरूरी नहीं है कि एक ही तरीका हो, डिफरेंट डिफरेंट तरीके, डिफरेंट डिफरेंट मेथड, सिचुएशंस हम लोग यूज कर सकते हैं। जैसे ई वेपोराइजेशन एंड कंडेंसेशन, इन दोनों को एक साथ यूज करते हैं। जैसे मैं आपको बेस्ट एग्जांपल देता हूं इसका भी। एक गिलास पानी लो, उसमें रेत डाल दो और उसी में नमक डाल दो। अब इन तीनों को अलग करें, कैसे करें? अब रेत डालिए, रेत तो आपको बहुत ही जल्दी से दिखेगी कि तलहटी में जम जाएगी, फिर डीकमेंटेशन करो आप लोग तो उस ऊपर वाले पानी को निथार के अलग कर लो। लेकिन उस पानी में नमक तो पड़ा है ना अभी भी, ठीक है। तो नमक को अलग करना क्या करेंगे हम लोग, आप एक केतली लीजिएगा, केतली में उसको उबालिएगा और फिर धीरे धीरे क्या करिएगा, उसके साथ में बर्फ को जो है उसके कंटेंट में ले आइएगा उस भाप को। उससे क्या होगा, ये भाप जो है बहुत जल्दी से ठंडी हो जाएगी, पानी बन जाएगा। अब ये पानी आ रहा है आपका प्योर आ रहा है, ठीक है, और जो बाकी नमक वगैरह है वो इसके अंदर ही बाकी रह जाएगा आपका। तो इस तरीके से हम लोग एक से ज़्यादा तरीके जो हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। और ये प्रोसेस एक कंडेंसेशन की भी हो सकती है कि भाप से आप लोग जो है वो पानी बना रहे हैं, ठीक है। कंडेंसेशन का मतलब ये होता है किसी भी लिक्विड गैस को लिक्विड में वापस कन्वर्ट कर देना, ठीक है। अच्छा, इसमें अगला पॉइंट दिया है सैचुरेशन, सैचुरेशन का। अब ये तो बहुत आसान सा है, जैसे पानी के अंदर आपने चीनी मिलाई, आप स्किंजी वगैरह बनाते हैं टाइम में, अब पानी के अंदर चीनी मिलाई, लेकिन कब तक मिलेगी, पानी हल्का येलो येलो हो जाएगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि चीनी घुलना ही बंद हो जाएगी। जिस पॉइंट में किसी लिक्विड के अंदर कोई और सॉल्यूट ना घुल पाए, कोई और विलेय ना घुल पाए, वही सैचुरेटेड है, और घुल पाए वो अनसैचुरेटेड हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो सैचुरेटेड एंड डिजोल्व हो जाता है, उसके बाद में हम लोग can not dissolve more of the substance in it, उसके अंदर हम कोई और पदार्थ फिर बाद में नहीं घोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, does water dissolve equal amount of different soluble substance? देखिएगा ऐसा नहीं होता है कि हम लोग पानी के अंदर हर एक चीज़ इक्वली घोल सकते हैं। भाई ऐसा नहीं है कि मान लो एक किलो पानी लिया, उसके अंदर हमने पाँच मुट्ठी नमक घोल दिया और पाँच मुट्ठी चीनी है। हो सकता है पाँच मुट्ठी नमक घुल जाए लेकिन पाँच मुट्ठी चीनी ना घुले, चीनी हो सकता है दो ही मुट्ठी घुले, क्योंकि अलग अलग सब्सटेंस का अलग अलग जो है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स या इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस हुआ करता है, ठीक है। तो इस बात को आप जो है अच्छे से समझ के चलिएगा। तो इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। इजी सी चीज़ें हैं, बहुत ही आसान सी चीज़ें हैं जो आपको ईजिली समझ में आ गई होंगी, ठीक है। साइंस बहुत ईजी है, कोई मुश्किल नहीं है। आप मुझे कमेंट में आज टाइम बता दीजिएगा, फिर आगे से हम उसी टाइम पे पढ़ा करेंगे। धन्यवाद। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना।